हलो प्रेंट्स गुड मॉर्निंग आज का हमारा वीडियो है उन हाउस वाइफ के लिए जो इस कूटी चलाने से जिनको डर लगता है और वो अपनी कॉटिएंस के साथ इस कूटी सीख लें उसके लिए मैंने आज का ये वीडियो बनाया है और सभी लोग इस वीडियो को हैं और इसे फायता उठाएं और जो लोग दरते हैं और पॉन्फिदेंस इनका कम है उनके लिए वीडियो बहुत पाइदेमन्ध होने वाली है तो प्लीज आप लोग वीडियो को फुल वाच करना और मैं इसको चला के दिखाऊंगी स्कूटी को और उसको इंज्वाए करन स्कूटी सीखने से पहले हम लोग जान लेते हैं स्कूटी के बारे में थोड़ा सा तो जिस स्कूटी से आज मैं स्कूटी आपको सिखाने वाली हो तो मेरी स्कूटी है हॉंडा की ग्राजी है स्कूटी और काफी उची स्कूटी है ये बाइक के बराबर ही रहती है तो फ्र लेटर है इसी से हमारी गाड़ी आगे चलती है और ये ब्रेक लगा है ये ब्रेक आगे वाला है और इतार साइड में ये जो ब्रेक है ये पीछे वाला ब्रेक है हम लोगों को आगे का ब्रेक कम ही लगाना चाहिए ज्यादतर हम लोगों को बैक वाला ब्रेक ही इस्तेबाल कर और यहां पर है इंडिकेटर है यह इंडिकेटर है यह हम लोगों को जब मुड़ना होता है रूट पर दाए अबाएं तब इसका यूज किया जाता है और यह यहां पर हॉर्ण है सबसे पहले स्कूटी श्राट करने के लिए हमको इसकी का प्रियोग करना होता है और इसको ऐसे कर देते हैं सीधा यहां पर ओन लिखा हुआ है यहां से स्कूटी हमारी ओन हो जाती है इसके बाद इधार आते हैं यह स्टार्ड पटन यहां से स्कूटी स्टार्ड हो जाती है और फिर यह है एक्सीलेडर हमारा एक्सीलेटर को धीरे-धीरे आगे करना होता है तेजी से करने की जरूरत नहीं है विल्कुल धीरे-धीरे अगर आप ने 3 दीバका दीचलाएंगे इस तरह से आप वीरे वीरे राउंडे चलाएंगे तो प्रेंस अभी आपने डेमो देखा कि मैंने पैर नीचे करके तैसे स्कूटी चलाई तो जब भी आप नया नया सीख रहे हो तो आपको भी ऐसे ही करना है और बिल्कुल भी दरना नहीं है बिल्कुल कांफिजेंस के साथ जब तक आपको बैलेंस बनाना नहीं आ रहा है और जब आपको confidence आजाए उसके बाद आप पैर उपर करके पनी स्कूटी को चला सकते हैं ऐसे फ्रेंड्स बाई बाई आज के लिए इतना अब आगे नेक्स वीडियो में बताएंगे ओपे चलती हूँ करने बाई आपको चलती हैं